सब्सक्राइब कीजिए ए क्यू टेक हिंदी चैनल को और दबाइए इस बेल बटन को टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome my YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने विंडोज़ टेन में स्टार्टअप साउंड जो है कैसे एनेबल कर सकते हैं। जब भी हम सिस्टम को ओपन करते हैं तो वो स्टार्टअप साउंड नहीं आता है, तो कैसे एनेबल करना है वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो का एंड तक देखते रहिए और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे जो रेड बॉक्स में सब्सक्राइब का बटन है उसके ऊपर क्लिक करके सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है R E G edit. Okay, इसको ओपन कर देना है। उसके बाद मैं यहाँ पर इसको यस बोल देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है सेकंड वाला है कि करंट यूज़र, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है ऐप इवेंट्स, इसके एरो के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको फिर से फर्स्ट वाला जो ऑप्शन दिख रहा है उसके नीचे का इवेंट्स लेबल्स, उसके भी एरो के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है विंडोज़ लॉग ऑफ। ओके, मैं यहाँ पर डब्ल्यू दबाता हूँ इसको। ओके, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये रहा विंडोज़ लॉग ऑफ, इसके ऊपर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर exclude from C P L, तो इसके ऊपर आपको जो है डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करने के बाद इसकी वैल्यू डाटा जो है ऑलरेडी वो डिफ़ॉल्ट ज़ीरो रहती है, तो आपको वन कर देना है। यहाँ पर मेरे पास जो है, यहाँ पर ये जो है मेरे पास वन है अभी, तो आप अगर आपके पास ज़ीरो है तो आप इसको वन कर दीजिए। वन करके आप इसको ओके कर दीजिए। ओके, उसके बाद इस विंडोज़ को आपको क्लोज़ कर देना है। उसके बाद हम कंट्रोल पैनल ओपन कर लेते हैं अपने इसमें। उसके बाद आपको यहाँ पर कैटेगरी में से सेलेक्ट कर देना है। मैं यहाँ पर लार्ज कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है साउंड, इसके ऊपर मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फिर से साउंड के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ये प्ले विंडोज़ स्टार्टअप साउंड, इसको जो है यहाँ पर टिक कर देना है, यानी कि एनेबल कर देना है इसको भी। ओके, तो उसके बाद आपको यहाँ पर साउंड स्कीम जो दिख रहा है आपको विंडोज़ डिफ़ॉल्ट रहता है, तो आपको भी विंडोज़ डिफ़ॉल्ट ही रहने देना है। अगर आपके पास ये नो साउंड है तो आप इसको विंडोज़ डिफ़ॉल्ट कर दीजिए। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पर एक साउंड का ऑप्शन भी देखने को मिलता है लास्ट में। इसके ऊपर आपको क्लिक करके यहाँ पर आप कोई भी नोटिफिकेशन टोन रख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर अलार्म वन टू थ्री या फिर ये रिंगटोन कौन सी भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। जैसे कि मेरे पास डिफ़ॉल्ट विंडोज़ नोटिफाई कैलेंडर की रिंगटोन है। तो उसके बाद आपको यहाँ पर अप्लाई के ऊपर क्लिक करके ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। ओके, अब मैं ये विंडोज़ को जो है यहाँ पर क्लोज़ कर लेता हूँ। उसके बाद आपका जो है विंडोज़ टेन का स्टार्टअप साउंड जो है एनेबल हो गया है। तो आप अपने पीसी को एक बार रीस्टार्ट कीजिए, विंडोज़ टेन का स्टार्टअप साउंड सुनाई देगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे जो रेड बॉक्स में सब्सक्राइब का बटन है उसके ऊपर क्लिक करके सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।